मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं shudh manoranjan. दोस्तों, टीवी एक्ट्रेस kamya punjabi ने अपने बॉयफ्रेंड shalabh dang से शादी कर ली है। काम्या और शलभ की शादी की तस्वीरें, शादी की वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर चारों ओर छाई हुई हैं। इन तस्वीरों में शलभ और काम्या की खुशी देखते ही बनती है। काम्या ने अपनी शादी में गोल्डन और रेड कलर का लहंगा पहना है, वहीं शलभ गोल्डन कलर की शेरवानी पहने नजर आए। काम्या की शादी की रस्में माता की चौकी से शुरू हुई थी। इसके बाद एक के बाद एक कई रस्में हुई जिनकी तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई थीं। माता की चौकी के बाद काम्या ने बैचलर पार्टी भी दी थी। इसके बाद इस कपल ने गुरुद्वारे में सगाई की थी। काम्या और शलभ की सगाई की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की गई थीं। इनकी सगाई में सिर्फ कुछ करीबी रिश्तेदार ही शामिल हुए थे। इस दौरान काम्या क्रीम और ब्लू कलर का शरारा पहने नजर आई थीं, वहीं शलभ ब्लू कलर के पजामा कुर्ता में नजर आए थे। सगाई के बाद 9 फरवरी को काम्या की हल्दी और मेहंदी की रस्म हुई थी। काम्या खुद ही अपनी शादी की ताज़ा अपडेट्स फैंस को दे रही थीं। काम्या ने अपनी हल्दी सेरेमनी की तस्वीरें भी साझा की थी। तस्वीरों में काम्या पीले रंग का सूट पहने नजर आई थीं। काम्या को उनके परिवार के सदस्यों और दोस्तों ने हल्दी लगाई थी। इस दौरान काम्या अपनी बेटी का हाथ थामे दिखी थी। काम्या ने तस्वीरों के अलावा इस सेरेमनी का एक वीडियो भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया था। वहीं काम्या की शादी की इन तस्वीरों और वीडियो पर तमाम सेलिब्रिटीज़ और काम्या के फैंस उनको बधाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि काम्या और शलभ एक दूसरे को पिछले एक साल से डेट कर रहे थे, जिसके बाद अब उन्होंने शादी करने का फैसला लिया था। शलभ दिल्ली के रहने वाले हैं, जो कि हेल्थ केयर इंडस्ट्री से जुड़े हैं। काम्या सोशल मीडिया पर भी शलभ के साथ तस्वीरें साझा करती रहती हैं। तस्वीरों में दोनों की केमिस्ट्री काफ़ी खूबसूरत नज़र आती है और इनकी जोड़ी को काम्या के फैंस काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। आपको बता दें कि काम्या की ये शादी दूसरी शादी है। इससे पहले काम्या ने बिजनेसमैन बंटी नेगी से शादी की थी, लेकिन उनका ये रिश्ता सिर्फ 10 साल ही चल पाया था। इसके बाद साल 2013 में काम्या ने तलाक ले लिया। पहले पति से काम्या की एक बेटी भी है। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि shalabh dang की भी ये दूसरी शादी है और उनका भी एक 10 साल का बेटा है। काम्या ने शलभ से अपनी मुलाकात को लेकर एक इंटरव्यू में बताया था कि मेरी और शलभ की पिछले साल फरवरी से बात शुरू हुई थी। शलभ ने मिलने के कुछ दिन बाद ही मुझे प्रपोज कर दिया था। इसके बाद मैंने इस बारे में सोचने के लिए शलभ से वक्त मांगा, क्योंकि शादी टूटने के बाद मैं किसी रिश्ते में बंधने के लिए तैयार नहीं थी। असल में मेरी ज़िंदगी में एक समय ऐसा भी आया था जब मैं शादी के बिल्कुल ख़िलाफ़ थी। शलभ ने मुझे फिर से विश्वास दिलाया। मैं इस वक्त एक 16 साल की लड़की की तरह हूँ जो उसके प्यार में पागल है।
तो ये थी kamya punjabi की शादी से जुड़ी हुई बड़ी खबर। उम्मीद करते हैं उनकी इस शादी में उन्हें वो सारी खुशियाँ मिलें जो वो डिज़र्व करती हैं, जिनकी वो हकदार हैं। इसी खबर के साथ दीजिए हमें इजाज़त। बहुत जल्द मिलेंगे कुछ और ख़ास खबरों के साथ। फ़िलहाल shudh manoranjan में अभी के लिए बस इतना ही।